हेलो दोस्तों, आज हम कवर करेंगे ऑस्ट्रेलिया वर्सेस वेस्ट इंडीज का बीच जो फर्स्ट ओडीआई मुकाबला खेला जाएगा उनके बारे में। ये खेला जाएगा कल सुबह नौ बजे एम में, यानी सुबह का समय नौ बजे इंडियन समय अनुसार। इंडियन समय अनुसार जो मैच होगा वो होगा ऑस्ट्रेलिया और जो है वेस्ट इंडीज़ का बीच। ऑस्ट्रेलिया और वेस्ट इंडीज़ का जो मुकाबला होगा वो मुकाबला में से कौन सा टीम जीतेगा और कौन सा टीम हारेगा, कौन सा टीम स्ट्रोंग है, कौन सा टीम कमज़ोर है, हेड टू हेड रिकॉर्ड दोनों कितने खेले हैं, ग्राउंड पर कितने मैच खेले हैं, ग्राउंड पर कितने मैच हुआ है, कितने कौन सा टीम जीते हैं, कौन सा टीम स्ट्रोंग है, कौन सा टीम कमज़ोर है, हेड टू हेड रिकॉर्ड कितने खेले हैं और कौन सा टीम ज़्यादा मैच जीते हैं और कौन सा टीम ज़्यादा मैच हारे हैं, सारा डिटेल्स इस वीडियो के माध्यम से बताऊंगा। साथ ही साथ ये भी बताऊंगा डम कार्ड रिक्सी प्लेयर के रूप में किसे लेना चाहिए, यूनिक प्लेयर के रूप में कौन होगा और पिच रिपोर्ट क्या है, बैटिंग पिच है या बॉलिंग पिच या बैलेंस पिच, सारा डिटेल्स इस वीडियो के माध्यम से बताऊंगा। अगर वीडियो पसंद आए तो चैनल को लाइक और सब्सक्राइब जरूर करना। चलिए आपको ज़्यादा समय ना लेते हुए विकेट कीपर सेक्शन से बात करते हैं। विकेट कीपर सेक्शन से यहाँ पर दो विकेट कीपर का लाइनअप में नाम शामिल है फिलहाल के लिए, लेकिन विकेट कीपर का जो है सिलेक्शन तीन है, तीन में से दो निश्चित रूप से खेलेगा। पहला खेलेगा शाई होप और शाई होप का सिलेक्शन परसेंट नवासी है और जॉस जे जे इंग्लिश जेस इंग्लिश का सिलेक्शन परसेंट चौवन है। लेकिन दोनों का टैलेंट के हिसाब से बात करें तो दोनों अच्छे खासे बैट्समैन है और सेफ प्लेयर के रूप में और जॉस इंग्लिश और शाई होप दोनों रहने वाला है, क्योंकि हेड टू हेड मुकाबला का रिसेंट के मैच के अनुसार मैं बता रहा हूं। रिसेंट के मैच में पांच मुकाबले खेले हैं, पांच मुकाबले में से ऑस्ट्रेलिया जो है वो चार मुकाबले जीते हैं और वेस्ट इंडीज जो है वो मात्र एक मुकाबले जीते हैं। और एक मुकाबले में से और वे शाई होप के बात करें तो शाई होप चारों में मैच में अच्छा प्रदर्शन किया और हर एक मैच में मतलब ऑस्ट्रेलिया का अगेंस्ट अच्छा परफॉर्म करता है। सिलेक्शन परसेंट हाँ जरूर है शाई होप को, लेकिन आपको शाई होप को जरूर रखिएगा। आप बात कर लेते हैं ये कितने नंबर में बैटिंग करने आएगा। ये आएगा चार से पाँच नंबर में बैटिंग करने आए। फिलहाल के लिए लाइनअप में नाम चार में शामिल है, लेकिन कभी कल टॉस होने के बाद ये डिसाइड कीजिएगा या तो ओपनर आएगा या तो चार नंबर में आएगा, ये ध्यान दीजिएगा।
क्योंकि टॉस होने के बाद बहुत प्लेयर चेंज हो जाता है। जब बहुत प्लेयर चेंज होता है तो उस वक्त आप कंफ्यूज हो जाते हैं। इसीलिए मैं स्टेप बाय स्टेप हर एक प्लेयर का रिकॉर्ड स्टेट बता देता हूँ, पिच रिपोर्ट बता देता हूँ, हेड टू हेड मुकाबला कितने खेले हैं, कौन सा अच्छा परफॉर्म किया है, ये जानकारी अगर आपको रहेगा तो अच्छे खासे प्रॉफिट कर सकते हैं। यहाँ पर अभी मैं फिलहाल के लिए जोश इंग्लिश को लूँगा क्योंकि इनके अंदर भी टैलेंट है, रिसेंट के मैच खेल कर आया है, ठीक ठाक किया है। ये दो विकेट कीपर मैंने सेव लिया हूँ। अब आ जाते हैं बैट्समैन सेक्शन में। भाई बैट्समैन सेक्शन में एस सुमित इस टीम का अगेंस्ट से दो मुकाबले खेले हैं, दोनों में अच्छे खासे प्रदर्शन किया है। एस सुमित अच्छा खासा है। टाई हड मतलब टी हाइड जो है ये पार्ट टाइम बॉलिंग भी करता है और यहाँ पर रिसेंट के फॉर्म काफ़ी ज़बरदस्त है और ऑस्ट्रेलिया स्ट्रॉन्ग टीम है, तो ये तीन बैट्समैन को आपको लेना है। और चौथा बैट्समैन में आपको बात कर लेते हैं लुवेसन। भाई रिसेंट के फॉर्म लुवेसन को अच्छे खासा है और ओडीआई है, विकेट भी गिर सकता है, स्कोर भी बन सकता है। अब उससे पहले मैं पिच रिपोर्ट के बारे में बता देते हैं। पिच रिपोर्ट जो है बैटिंग पिच है और गुड फॉर पेसर है। यहाँ पर एवरेज स्कोर एक सौ चौवन है। वेन्यू खेला जाएगा Melbourne ground, Melbourne cricket ground M C G Melbourne में। देखिए मेरे हिसाब से जहाँ तक मेरे अनुभव है, एक्सपीरियंस है, उसके आधार पर देखा जाए तो मेलबर्न को ग्राउंड जो है बैलेंस पिच है और लगभग अगर 10 मुकाबला खेला जाए तो 5 से 6 मुकाबला बैटिंग का फेवर में जाता है, 4 मुकाबला बॉलिंग का फेवर में जाता है। मैं अपने एक्सपीरियंस से देखा हूं और मेलबर्न ग्राउंड पर मैं टीम लगाकर भी ट्राई किया हूं। इसलिए ये आप लोग जब टीम बनाइएगा तो आप लोग बैटिंग और बॉलिंग दोनों का फेवर में टीम बनाइएगा। एक बनाइएगा बैटिंग के फेवर में, दूसरा बनाइएगा बॉलिंग का फेवर में। अगर आप लोग एक टीम से खेलना चाहते हैं, आप लोग ज़्यादा इन्वेस्ट नहीं करना चाहते हैं तो बैलेंस टीम बनाइएगा। बैलेंस टीम का मतलब होता है कि ना ज़्यादा बैट्समैन, ना ज़्यादा विकेट कीपर, ना ज़्यादा ऑलराउंडर, ना ज़्यादा बॉलर। और पहले रिकॉर्ड बता देते हैं ताकि टॉस होने के बाद अच्छे अच्छे प्लेयर ड्रॉप हो जाता है और नए प्लेयर एंट्री मार देता है, तो इस कंडीशन में आपको चेंज करने में थोड़ा मुश्किल होता है। अब देखिए एस करी भाई ये वेस्ट इंडीज़ का है और इनका रिकॉर्ड ठीक ठाक है। डर्म कार्ड रिक्सी प्लेयर के रूप में इसे रख सकते हैं क्योंकि ये दो नंबर में बैटिंग करेगा। लाइनअप में अभी नाम दो नंबर में शामिल है। टॉस होने के बाद देखिएगा ए वरन जो है वेस्ट इंडीज़ का है, ये ओपनर करेगा और इनका रिकॉर्ड ठीक ठाक है, अच्छे खासे प्रदर्शन कर लेता है, लेकिन स्ट्रॉन्ग टीम का अगेंस्ट खेल रहा है, हो सकता है अच्छे प्रदर्शन करे या ना करे, फिर भी ये पाँच जो है बैट्समैन का रिकॉर्ड अच्छे हैं।
पांच बैट्समैन को लेने के बाद अब आ जाते हैं ऑलराउंडर सेक्शन में। ऑलराउंडर सेक्शन में आने से पहले मैं आपको इस ग्राउंड पर कितने मुकाबले हैं हुए हैं वो बता देते हैं। देखिए इस ग्राउंड पर कुल मिलाकर एक सौ अट्ठाईस मुकाबले हुए हैं। इस ग्राउंड पर एक सौ अट्ठाईस मुकाबले में से छिहत्तर और इकसठ का करीबन कॉम्बिनेशन है। ये जो है छिहत्तर जो है ऑस्ट्रेलिया जीते हैं, इकसठ जो है वेस्ट इंडीज जीते हैं। इस कंडीशन में दोनों का टीम स्ट्रोंग है। वेस्ट इंडीज भी खास कमजोर नहीं है, भले रिसेंट के मैच पांच खेल लिया है और जो पांच मुकाबले खेले हैं और जो ज़्यादातर विकेट निकाले हैं ऑस्ट्रेलिया का बॉलर, वो सब बॉलर का लाइनअप में नाम भी शामिल नहीं है और वो खेलेगा नहीं। तो इस कंडीशन में नए प्लेयर है तो दोनों का जीतने का चांस फिफ्टी फिफ्टी परसेंट है। मानते हैं ऑस्ट्रेलिया स्ट्रॉन्ग टीम है, लेकिन वेस्ट इंडीज उतना कमज़ोर टीम नहीं है, इस बात को आप मत भूलना, नहीं तो आपको एंट्री फीस भी डूब सकता है। अब बात कर लेते हैं रीसा रोज को। भाई ये पार्ट टाइम बॉलिंग करता है। मैंने अपनी तीन साल के एक्सपीरियंस के अनुसार इसे मैं पहचानता हूं और इनमें दो खासियत है, या तो पिटाई होता है या तो विकेट नहीं मिलता है। जब विकेट मिलता है तो तीन चार विकेट निकाल के जाता है। अब यहाँ पे हैम ग्रीन की बात कर लेते हैं। भाई ये ऑस्ट्रेलिया का है, ये भी अच्छे बॉलर है और अच्छे खासे बैट्समैन है, रिप्रेजेंट ठीक ठाक प्रदर्शन करेगा। उसके बाद देखिए एम सूट का लाइनअप में नाम दो नंबर में है, रिसेंट के फॉर्म में काफ़ी प्रदर्शन कर कर आया है, जिसके कारण सिलेक्शन परसेंट हाई हो गया। लेकिन ये टी ट्वेंटी का है, ध्यान दीजिए टी ट्वेंटी का बैट्समैन जो है ओडीआई में कम चलता है, क्योंकि टी ट्वेंटी वाला एक्सपीरियंस रहता है, हिटने का, हिटने के चक्कर में कैच आउट हो जाता है। अगर इसको रखने से आपको दो फायदा हो सकता है, पार्ट टाइम बॉलिंग भी कर सकता है। इसीलिए अब यहाँ पर एक मुकाबले खेले हैं, दो विकेट निकाले हैं, ठीक ठाक प्रदर्शन किया है। अब यहाँ पर देखिए जे गन है तुम ये सब नहीं खेलेगा, लेकिन खेलेगा तो इन सब में से आप इसे ट्राई कीजिएगा। डर्म कार्ड न्यू प्लेयर है, अच्छे खासे फॉर्म कर सकता है। अब यहाँ पर आ जाते हैं बॉलर सेक्शन में। बॉलर सेक्शन में आने से पहले बता देते हैं एडम जंपा। भाई एडम जंपा को जरूर रखना, क्योंकि इनका विकेट का एवरेज है, सबसे ज़्यादा विकेट निकाला है वे ओडीआई में। अरुण जी ठीक ठाक विकेट निकाल लेता है, इस टीम का अगेंस्ट दो बार खेले हैं, दो अच्छे खासे विकेट निकाला है। ऐसा वेट खेलेगा तो ठीक ठाक है, लेकिन अगर आप लोग ज़्यादा रिक्सी टीम में बनाना चाहते हैं, एल वेस अच्छा खासे बॉलर है, जी मोती को और थॉमस को रख सकते हैं, अच्छे खासे हैं। चलिए अब मैं आपको टीम बनाकर बताते हैं।
मैं जानता हूं जब बैटिंग पिच है या बैलेंस पिच है, बैटिंग पिच है तो आप लोग बैटिंग का फेवर में टीम बनाइएगा, लेकिन मैं जो है बॉलिंग का फेवर में टीम बनाऊंगा, यानी बैलेंस के हिसाब से टीम बनाता हूं। देखिए मैं इन दोनों में जॉश इंग्लिस और शाई होप में से किसी एक को ट्राई करूंगा, और क्यों करूंगा, इनका रीजन क्या है ये भी बता देते हैं। आ, दोनों का सिलेक्शन परसेंट कम है तो आप चाहें तो दोनों को रख सकते हैं। शाई होप का सिलेक्शन परसेंट चार में है और ये चार नंबर में बैटिंग करेगा, जॉश इंग्लिस भी चार नंबर में करेगा, इसलिए विकेट गिरेगा तो दोनों का ओडीआई में चांस मिल सकता है, इसलिए मैं विकेट कीपर से दोनों को रखे हैं। अब बात कर लेते हैं, मैं टी एम सुमित और टर्नओवर को लूँगा। अब बात कर लेते हैं लिविंगस्टन को, ये तीन बैट्समैन को जरूर लूँगा। अब यहाँ पर एक मैं एक लिस्ट कैरी को लूँगा। आ, हर कोई ये डर्म कार्ड मेरा चौथा प्लेयर के रूम में रहेगा, हर कोई इनके साथ जाएगा, लेकिन मैं इसे डर्म कार्ड रिक्सी बैट्समैन के फेवर में लिया हूँ, अच्छे खासे रिकॉर्ड है। अब वॉलंटियर सेक्शन में आते हैं। वॉलंटियर सेक्शन में इंपॉर्टेंट वॉलंटियर जो है रेप्रेजेंट को तो अपने टीम में जरूर रखूंगा, क्योंकि ये एक लौता वॉलंटियर है बैट्समैन का, जो बैटिंग और बॉलिंग दोनों से पॉइंट देता है। एम शूट का दो नंबर में बैटिंग करने का आता है। इन दो एड को रखना चाहते हैं तो इन दोनों में से किसी एक को साथ, इन दोनों का रिकॉर्ड ठीक है तो इसलिए मैं दो वॉलंटियर रखूंगा। अब आ जाता हूं बॉलर सेक्शन में। देखिए बॉलर सेक्शन में इंपॉर्टेंट बॉलर जो रहेगा एरोवेशन रहेगा, अच्छे खासे हैं, या ओटो थॉमस को आप रख सकते हैं, ठीक ठाक अरुण जिप्स को आप रख सकते हैं। इसे रखने के बाद देखिए यहाँ पर एडम जंपा और इन सब में से हैवेल्स जरूर खेलेगा। हैवेल्स को नहीं रखेंगे तो जी मोती को आप जरूर रखिएगा, अच्छा स्पिनर है। देखिए मैंने पाँच छः के कॉम्बिनेशन तो बना दिए हैं, ध्यान से देखिए मैं तीन बॉलर लिया हूँ, ध्यान से तीन बॉलर, दो ऑलराउंडर लिया हूँ, चार बैट्समैन लिया हूँ और दो विकेट कीपर लिया हूँ, जो कि मेरा बैलेंस टीम के आधार पर टीम बनाता हूँ। अब यहाँ पर आ जाता है कैप्टन और वाइस कैप्टन। आप भी जानते हैं जिस भी टीम से कैप्टन और वाइस कैप्टन अच्छा परफॉर्म कर गया वो टीम का जीतने का चांस हंड्रेड परसेंट रहता है। अब आपको कैप्टन किसे देना है किसे नहीं, ये तो डिसाइड करना पड़ेगा। देखिए मैं कैप्टन के रूप में हर कोई टी डावर्ट का कैप्टन देगा और सेफ कैप्टन वॉइस एम सुमित को देगा, लेकिन मेरे हिसाब से मैं टॉस होने के कैप्टन एम सुमित को दूंगा, क्योंकि ये पार्ट टाइम बॉलिंग करता है लेकिन कैप्टनसी काफ़ी हाई है। मैं जब प्लेयर सेव लेता हूं तो कैप्टन और वाइस कैप्टन पर रिस्क लेता हूं, इसलिए मैं रिक्सी कैप्टन के रूप में सुमित को लूँगा।
और वॉइस कैप्टन के रूप में किसे दूं? वॉइस कैप्टन के रूप में इम्पोर्टेंट जो वॉइस कैप्टन रहने वाला है वो कौन सा रहने वाला है, टॉस होने के बाद देखिए ये पता लगेगा। लेकिन मैं फ़िलहाल के लिए वॉइस कैप्टन किसी बॉलर को ट्राई करने वाला हूं, एम को वॉइस कैप्टन दूंगा क्योंकि सब स्ट्रॉन्ग टीम से बनाएगा, लेकिन मैं कमज़ोर टीम से बनाऊंगा। अगर आप इसे नहीं देना चाहते हैं तो वॉइस कैप्टन एरोन जिप्स को आप दे सकते हैं। पिटाई होता है लेकिन विकेट निकाल के जाता है। सेव टीम करता हूँ। सेव टीम करने के बाद देखिए मेरा टीम का परव्यू किस तरह से रहता है। मेरा टीम का परव्यू फिलहाल के लिए इस तरह से रहेगा। I hope ये वीडियो आपको पसंद आए। चैनल को लाइक और सब्सक्राइब करना। फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो। जय हिंद दोस्तों।